The dance of Shahid Kapoor, ये गाने की पहचान अगर कुछ है तो डांस है वो। सीरियसली स्पीकिंग म्यूज़िक अच्छा है, लिरिक्स एवरेज लगे, ओके, सॉन्ग अच्छा है, आ, बहुत अच्छा भी नहीं है, इट्स लाइक एवरेज मुझे ओवरऑल लगा। बट जो डांस है ना भाई, इसने इस सॉन्ग को बहुत अलग लेवल पे पहुंचाया है। या मतलब लिरिक्स वाइज बोलो, म्यूज़िक वाइज बोलो, ठीक है, इट्स not like कि बार बार गुनगुनाओगे, हाँ पार्टी सॉन्ग बोल सकते हो आप इसको, पर जिस तरीके से डांस मूव्स है ना, ये तनिष्क बागची वगैरह से ज़्यादा भाई ये पूरा क्रेडिट अगर मैं किसी को दूंगा, ऑफ कोर्स शाहिद कपूर को। ये अपना एक अलग लेवल, या फिर मैं कहूँ अलग लेवल क्यों, अपना old level, he is back in form. वो एक पुराना आया था ना, बहुत से ऐसे सॉन्ग्स हैं यार शाहिद कपूर के जो अपने डांस फ्लोर पे अलग ही लेवल पे वो लेके जाते हैं। तो वो एक फॉर्म वापस आया, वो देख के अच्छा लगा मुझे। होप कर रहा हूँ कि मूवी भी अच्छी करे, क्योंकि भाई Kriti Sanon ने बड़े बड़े लोगों को फ्लॉप किया है लास्ट के दो डेढ़ दो साल में। वो जिसको लाती उसके साथ डिजास्टर देने का उसका अभी एक, उसने जैसे कि कसम खा रखी है, चाहे आदि पुरुष हो, गणपत हो, बच्चन पांडे हो, उसने बड़े बड़े लोगों को भाई <laughs> ये तो भाई कहीं शाहिद कपूर भी उस इसमें फंस ना जाए। नहीं भाई, डर है। पूजा हेगड़े, Kriti Sanon, ये बहुत लीजेंडरी एक्ट्रेस है। अब ऐसा नहीं कि वो एक्टिंग नहीं करती है, पर भाई होता क्या है उनके मूवीज़ को वो नहीं पता है भाई। और यहाँ पे शायद क्लैश नहीं है ये फिल्म, ये एक एडवांटेज है, अच्छी बात है। और अच्छे टाइम पे आ रही है, वैलेंटाइंस वीक है शायद नाइन्थ को आ रही है ना, तो अच्छा खासा इसको थोड़े बहुत हॉलीडेज़, कुछ नहीं तो कपल जाएंगे मूवी को, एक अच्छी खासी ऑडियंस है इसके साथ। पर बजट एंड ऑल वो सब कुछ देखना पड़ेगा। वैसे मैडॉक फिल्म्स और जब जियो जियो वाली फिल्म होती है ना, उन पे ट्रस्ट होता है, वो कभी भी छोटी बजट की फिल्में बनाते हैं और अच्छा कंटेंट होता है उनका। तो एक पॉजिटिव पॉइंट है इसमें। ये सॉन्ग अच्छा था, पर बाय the way मैं ये नहीं कहूँगा लिरिक्स और म्यूज़िक, म्यूज़िक ठीक था, सॉरी म्यूज़िक अच्छा था, लिरिक्स ठीक थे, ये नहीं कि बहुत अच्छे थे, पर वो शाहिद कपूर ने अलग लेवल पे पहुंचाया इस ट्रैक को। शायद बहुत से लोगों को ये चीज़ मतलब ये सॉन्ग पसंद आ जाएगा बहुत ज़्यादा। मैं लिरिक्स वाइज बोल रहा हूँ, मैं सॉन्ग को बुरा नहीं बोल रहा हूँ, मैं लिरिक्स ठीक थे बोल रहा हूँ, क्योंकि वो ओल्ड वाली स्टाइल नहीं है भाई। जैसे आ, यार ऐसे बहुत से सॉन्ग्स है शाहिद कपूर के। वो एक था ना यार, कौन सा, तू है मेरी सोनी है, हाँ विद्या बालन वाला फिल्म था वो, वो एक अलग ही एक आ, ये था, उसके लिरिक्स भी अच्छे थे। तो ये लिरिक्स मुझे थोड़े ओके ओके लगे, but dance is in form यार, मज़ा आ गया।